कुछ ही दिन पहले गुजरात के बड़े पादरी ने राष्ट्रवादियों को हराने की अपील की थी, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने इस अपील पर जमकर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि हमारा राष्ट्रवाद भेदभाव नहीं करता।
જે લોકો દેશભક્તિને નફરત કરવાના ફતવા બહાર પાડે છે। ફાધર ટોમ, કેરળ એનું વતન, આખરે ફાધર પ્રેમને મેં લાવી શક્યા અને ફાધર ટોમને આતંકવાદીઓ ઉઠાવી ગયા। અમે આકાશ પાતાળ એક કર્યું।
राष्ट्रवादियों के खिलाफ वोट न करने की अपील करने वाले गुजरात में गांधीनगर के पादरी थॉमस मैक्वन को यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जवाब है। ये जवाब उन सब लोगों को है जो सेक्युलरिज्म की बात कर बीजेपी को चुनाव में हराने की दुहाई देते हैं। Archbishop थॉमस मैक्वन ने इक्कीस नवंबर को ईसाइयों को चिट्ठी लिखी थी, ईसाई प्रार्थना सभाएं आयोजित करें जिसमें हम गुजरात विधानसभा में ऐसे लोगों को चुन सके जो भारतीय संविधान के प्रति निष्ठावान हों और बिना भेदभाव किए हर इंसान का सम्मान करें। थॉमस मैक्वन ने चिट्ठी में लिखा था कि राष्ट्रवादी ताकतें देश को अपने नियंत्रण में लेने की स्थिति में पहुंच गई हैं, इसीलिए गुजरात का चुनाव बदलाव ला सकता है। थॉमस मैक्वन की ये भाषा साफ तौर पर बीजेपी को हराने की अपील मानी गई थी और थॉमस मैक्वन सवालों के घेरे में आए थे। थॉमस मैक्वन की इस चिट्ठी पर चुनाव आयोग भी उनसे सफाई मांग चुका है। हालांकि थॉमस मैक्वन की दलील है कि ऐसी चिट्ठियां वो लिखते रहते हैं और उन्होंने किसी पार्टी का नाम नहीं लिया है।
इलेक्शन के वक्त हम पास्टरल लेटर लिखते हैं। अगर कोई कोई महत्व की चीज़ हुई, कोई मुश्किल आई है, तब भी हम लिखते हैं। किसी के विरुद्ध में नहीं है, न कोई पार्टी के विरुद्ध में और न किसी को हम बता रहे हैं कि उनको ही मत दो, इनको इलेक्ट करो। आपके कॉन्शियस के अनुसार आपको जिसको वोट देना है दो।
थॉमस मैक्वन की सफाई के बावजूद एक धर्मगुरु की हैसियत से वोटर्स को प्रभावित करने के आरोप तो उन पर लगे ही हैं। इसीलिए प्रधानमंत्री ने मैक्वन के आरोपों पर करारा जवाब देकर गुजरात के वोटर्स को राष्ट्रवाद पर सीधा संदेश दिया है। Bureau report, Zee Media.